Good morning students, मैं Dr. Kavita Sahni from Government Girls College Chomu. BSc second year के इस लेक्चर में हम mouth में digestion के बारे में बात करेंगे। पिछली क्लास में मैंने आपको फूड और उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स के बारे में बताया था। फूड वो सब्सटेंस है जिससे कि हमें एनर्जी मिलती है, न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, जिससे हमारी बॉडी की ग्रोथ होती है और डिफरेंट एक्टिविटीज़ करने के लिए हमें ऊर्जा मिलती है। ये भोजन जो हम लेते हैं वो एलिमेंट्री कैनाल में एंटर होता है थ्रू mouth. Mouth के द्वारा वो हमारी एलिमेंट्री कैनाल में एंटर होता है और उसके बाद वो digestion के लिए तैयार होता है। Mouth में जो दांत प्रेजेंट होते हैं बकल कैविटी में, वो फूड को पीसने का काम करते हैं, जिससे कि फूड छोटे-छोटे टुकड़ों में बट जाता है। और ये छोटे-छोटे टुकड़े जो फूड मटेरियल के अब बन गए हैं, उनको फिर mouth के अंदर सलाइवा के द्वारा मिक्स कर दिया जाता है। तो ये पहला एक्शन है जो कि digestion के लिए लिए गए फूड का पहली बार mouth में शुरू होता है। अब mouth में सलाइवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं। सलाइवरी ग्लैंड्स तीन पेयर होते हैं सलाइवरी ग्लैंड्स के, पैरोटिड ग्लैंड्स, सबमैक्सिलरी ग्लैंड और सबलिंगुअल ग्लैंड्स। इसमें से पैरोटिड ग्लैंड जो है वो एकदम ईयर्स के सामने प्रेजेंट होती है, सबसे बड़ी सलाइवरी ग्लैंड होती है और मम्स की जो लोकेशन होती है उसके द्वारा उसे हम फील कर सकते हैं। और इसका सिक्रीशन जब बकल कैविटी में आता है तो ये एक डक्ट के द्वारा खुलता है सेकेंड मोलर टीथ के बेस पर। और ये ग्लैंड जो है यानी पैरोटिड ग्लैंड, उसका जो सिक्रीशन होता है वो बहुत पतला होता है पानी की तरह। दूसरी ग्लैंड जो होती है वो है सबमैक्सिलरी ग्लैंड और ये लोअर जॉ जो होता है उसके एंगल्स के नीचे प्रेजेंट होती है। इनका भी जो सिक्रीशन है mouth में जो है वो डक्ट के द्वारा खुलता है। और ये जो ग्लैंड है मिक्स टाइप की होती है, इसमें दोनों तरह की सेल्स होती हैं, सीरस सेल्स भी होती हैं और म्यूकस सेल्स भी होती हैं। तीसरी तरह की जो ग्लैंड है वो है सबलिंगुअल ग्लैंड। जैसा इसका नाम है, ये जीभ के नीचे पाई जाती है और म्यूकस ग्लैंड्स होती हैं जिनका सिक्रीशन ज़्यादातर उसमें म्यूसिन होता है। और इनका सिक्रीशन जब mouth में पहुंचता है डक्ट्स के द्वारा तो वो डक्ट जो है वो रेविनियस डक्ट कहलाती है।
तो इस तरीके से ये तीन सलाइवरी ग्लैंड्स हैं जो कि mouth में या बकल कैविटी में आकर खुलती हैं, जिनका सिक्रीशन जब मिक्स होता है mouth के द्वारा, सलाइवा के द्वारा। अब ये सलाइवा क्या है? तो सलाइवा जो है वो सिक्रीशन है इन सलाइवरी ग्लैंड्स का, और जैसा भी मैंने कहा था ये फूड mouth के अंदर इस सलाइवा से मिक्स हो जाता है। तो ये सलाइवा भी इम्पॉर्टेंट है, इसके भी कई फंक्शंस हैं, इनको एक बार देख लेते हैं। तो इम्पॉर्टेंट फंक्शन सलाइवा के क्या है कि क्योंकि ये वाटरी, थोड़ा सा गाढ़ा और पदार्थ होता है लिक्विड, जिसके साथ फूड मिक्स हो जाता है mouth के अंदर, तो ये फूड को लुब्रिकेट करने का काम करता है, उसको लिसलिसा बना देता है और लिसलिसा होने के बाद फूड फिर आगे इजीली पास हो सकता है। इसी तरीके से जो वाटर प्रेजेंट है सलाइवा में वो इवेपोरेट होता है और उसके कारण क्या होता है कि सरफेस जो है mouth के अंदर की वो मॉइस्ट रहती है, तो mouth की सरफेस को ये मॉइस्ट रखता है। इसके अलावा सलाइवा का डाइजेस्टिव फंक्शन भी होता है। क्यों? क्योंकि इसमें एक एंजाइम होता है सलाइवरी अमाइलेज, जो कि स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट कर देता है। इसके अलावा कुछ बैक्टीरिया होते हैं ऐसे जो कि उनको ये डिसॉल्व कर देता है इसके लाइसोजाइम के द्वारा। इसी के अलावा जो फूड का टेस्ट है वो हमें महसूस कराने में मदद करता है सलाइवा, क्योंकि इसका जो वाटर है सलाइवा का वो फूड मटेरियल को डिसॉल्व कर देता है। इसके अलावा ये हमें स्पीच में भी मदद करता है सलाइवा। क्यों? क्योंकि इसके कारण ही लिप्स और टंग का मूवमेंट होता है। फूड को मिक्स कर देता है, ये जो छोटे टुकड़ों में बटा है फूड उसके साथ मिक्स हो जाता है और उसको मैसिकेट करने में या मदद मतलब लुगदी टाइप बनाने में उसकी मदद करता है। तो इस तरीके से सलाइवा जो कि सलाइवरी ग्लैंड्स के द्वारा सिक्रीट होता है वो फूड के साथ मिक्स होकर लिसलिसा बना लेता है और प्रारंभिक स्टेज पर जो डाइजेशन फूड का स्टार्ट होता है वो mouth में सलाइवा के द्वारा हो जाता है। तो ये जो है फूड mouth में जब प्रेजेंट है, सलाइवा सिक्रीट कैसे होता है? तो जब फूड mouth के अंदर आता है तो वो फूड इसको स्टिमुलेट करता है सलाइवा सिक्रीट होने के लिए। और जो ड्राई फूड होता है, सूखा खाना जो हम खाते हैं, सूखा भोजन जो हम करते हैं, उससे ज़्यादा स्टिमुलेशन मिलता है बजाय कि गीले के। आपने महसूस किया होगा जब हम कोई सूखी चीज़ खाते हैं तो ज़्यादा सलाइवा सिक्रीट होता है, हम महसूस करते हैं ऐसा कि सलाइवा ज़्यादा निकल रहा है। और जब गीली होती है कोई भी चीज़ जो फूड आइटम हमने खाया है तो सलाइवा कम सिक्रीट होता है। एंजाइम जो कि इसमें काम करता है, जिसके कारण कि सलाइवा का एक्शन जो है वो डाइजेस्टिव प्रकार का होता है, वो सलाइवरी अमाइलेज कहलाता है। और एक्चुअली ये जो सलाइवरी अमाइलेज है वो दो एंजाइम्स का मिक्सचर है, अल्फा और बीटा अमाइलेज। तो अल्फा और बीटा अमाइलेज दो का मिक्सचर है, जिसमें कि अल्फा अमाइलेज जो है वो ज़्यादा डोमिनेटिंग होता है। तो ये जो सलाइवरी अमाइलेज है इसका क्या काम है, ये स्टार्च पर एक्ट करता है और उसको ब्रेक डाउन कर देता है सॉल्यूबल स्टार्च में। और फाइनली इरिथ्रोडेक्स्ट्रिन और एक्रोडेक्स्ट्रिन से होता हुआ फाइनली फिर उसको माल्टोज में बदल देता है। तो ये जो सलाइवरी अमाइलेज है वो हालांकि स्टार्च को कम्प्लीटली हाइड्रोलाइज नहीं कर पाता। तो इस तरीके से सलाइवरी अमाइलेज के कारण mouth में भोजन का डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है और स्टार्च जो है वो माल्टोज में बदल जाता है। और उसके बाद फिर ये फूड जो बन गया है लुगदी के रूप में, छोटे छोटे टुकड़ों के साथ मिलकर लिसलिसा सा हो गया है और वो इजीली अब आगे पास हो सकता है। तो फेरिंग्स के पिछले भाग होता हुआ फिर ये इसोफेगस जो कि एक ट्यूब की फॉर्म में होता है उससे क्रॉस होता हुआ फिर ये स्टमक में एंटर कर जाता है।